लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार में उम्मीदवारों की सूची पर बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व ने विचार कर लिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दिल्ली में नामों पर चर्चा हो गई है। बस अगले कुछ दिनों में केंद्रीय चुनाव समिति की ओर से नामों की घोषणा हो जाएगी। बीजेपी के राज्य चुनाव पैनल में भी उम्मीदवारों को लेकर फाइनल चर्चा हो चुकी है। बीजेपी से जुड़े सूत्रों की माने तो जेडीयू के देर से एनडीए में शामिल होने की वजह से अन्य सहयोगियों पर इसका साफ असर देखा जाएगा। एनडीए ने अपने उम्मीदवारों के नामों पर लगभग फैसला कर लिया है। अब सहयोगियों के साथ सीट शेयरिंग की चर्चा हो रही है। इस बीच बड़ी खबर यह है कि वीआईपी जो है मुकेश सहनी पर बड़ा फैसला ले सकती है पार्टी। वो एनडीए के साथ आ सकते हैं क्योंकि यहाँ उन्हें पिछली बार विधानसभा चुनाव की तरह वाजिब हिस्सेदारी मिल सकती है। हालांकि इसकी अभी तक कोई पुष्टि औपचारिक तौर पर नहीं हुई है। पार्टी ने बिहार में टिकट बंटवारे को लेकर उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी और उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिन्हा दोनों से ही सलाह ली है। दोनों कुछ दिनों पहले दिल्ली होकर आए हैं। उसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दिल्ली दौरे पर हैं। बीजेपी से जुड़े सूत्र कह रहे हैं कि बिहार में इस बार बीजेपी कई उम्मीदवारों को बदल सकती है। हालांकि यह भी बताया जा रहा है कि पार्टी के लिए यही एकमात्र चिंता नहीं है। पार्टी 2019 के प्रदर्शन को दोहराने के लिए सहयोगियों के भी उन उम्मीदवारों को पसंद करने की रणनीति अपनाएगी जो जीतने योग्य हैं, जिताऊ हैं। एक नेता कहते हैं कि जेडीयू को राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन में देर से शामिल करने से अन्य सहयोगियों के लिए संभावनाएं सीमित हो सकती हैं। बिहार में लोक जनशक्ति पार्टी के आपस में दो विरोधी गुट दिखाई पड़ते हैं, जैसा कि हमने शुरुआत में भी कहा था। इसके अलावा पूर्व सीएम जीतन राम मांझी का हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा भी अब परेशानी में दिखता है। उपेंद्र Kushwaha का राष्ट्रीय लोक मोर्चा भी बिहार में एनडीए का हिस्सा है और अब उन्हें भी डर सताने लगा है। मुकेश सहनी के विकासशील इंसान पार्टी के भी शामिल होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। राजनीतिक जानकार कह रहे हैं कि बीजेपी के सामने ये बहुत बड़ी समस्या होगी कि कैसे इन सबको खुश करे। जेडीयू बीजेपी से 2019 की तरह व्यवहार चाहेगी, सीटों में हिस्सेदारी उसी तरह से चाहेगी। वहीं ऐसा न करने पर एनडीए के अन्य सहयोगियों की उम्मीद पर भी पानी फिर सकता है। डीएम दिवाकर मंत्रिमंडल विस्तार और विधान परिषद चुनाव के उम्मीदवारों की घोषणा में देरी को उसी संदर्भ में देखते हैं। डीएम दिवाकर वरिष्ठ पत्रकार हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। दिवाकर ये कहते हैं कि एनडीए लोकसभा टिकटों के इनकार के बाद असंतोष से निपटने के लिए मंत्रिमंडल विस्तार और विधान परिषद को एक हथियार के रूप में प्रयोग करेगा। यही कारण है कि बीजेपी ने बिहार के लिए लोकसभा उम्मीदवारों की घोषणा में देरी की है। अभी तक पहली लिस्ट में कहीं भी बिहार का जिक्र नहीं हुआ है। विपक्ष की स्थिति यह है कि आरजेडी सबसे अधिक सीटों पर चुनाव लड़ेगी, उसके बाद कांग्रेस, उसके बाद वामपंथी दल। सही उम्मीदवारों को ढूंढना आरजेडी के सामने चुनौती है। आरजेडी को ध्यान रखना होगा क्योंकि विपक्ष को पिछली बार मात्र एक सीट से संतोष करना पड़ा था। वहीं अगर इधर एनडीए की बात करें तो वो एकजुट होकर चुनाव लड़ना ज्यादा पसंद करेंगे। बीजेपी के एक नेता कहते हैं कि सभी साझेदार केवल लड़ने के लिए सीटें प्राप्त करने की बजाय जीतने को महत्व दें।
लोकसभा चुनाव के बाद राज्यों में चुनाव और में और मौके उन्हें मिल सकते हैं, ऐसी बातें कई बीजेपी के नेता कह रहे हैं। सीटों की अदला बदली से भी इनकार किया जा सकता है, ऐसी बातें भी कही जा रही हैं। चुनाव प्रधानमंत्री मोदी के काम के आधार पर लड़ा जाएगा, इस पर बीजेपी फुल्ली स्टैंड लेकर बिहार में बात कर रही है। कुल मिलाकर एनडीए पूरी प्लानिंग के साथ मैदान में उतरने की तैयारी कर रही है, इसलिए मंत्रिमंडल विस्तार को फिलहाल टाल दिया गया है। उधर राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि पीएम मोदी और विपक्षी गठबंधन की रैलियों के साथ लोकसभा चुनाव की तैयारी शुरू हो चुकी है। उन्होंने कहा कि यह स्पष्ट है कि बिहार में मुकाबला मुख्य रूप से बीजेपी और आरजेडी के बीच दिखाई पड़ेगा। बीजेपी मोदी के काम को सामने रखेगी और वंशवाद की राजनीति पर हमला करेगी। वहीं दूसरी ओर आरजेडी नीतीश कुमार के साथ अपने सत्रह महीने के कार्यकाल को पहले ही जनता के सामने रखने लगी है। आरजेडी नेता तेजस्वी यादव अपने सत्रह महीने के कार्यकाल को भुनाने से पहले ही लगे हुए हैं। नीतीश कुमार के महागठबंधन से बाहर हो जाने के बाद नुकसान की भरपाई करना आरजेडी के लिए थोड़ा मुश्किल जरूर है, लेकिन दूसरी ओर आरजेडी सुप्रीमो पूरी तरह से मैदान में तेजस्वी की मदद के लिए डटे हैं, इसलिए मुकाबला बिहार का दिलचस्प होगा। इस बार जो ये सहयोगी दल हैं, इनकी चिंता बढ़ी हुई है नीतीश कुमार के एनडीए के साथ आने के बाद। जीतन राम मांझी भी परेशान है कि कहीं उनका जो सीट वाला विवरण है उसमें कहीं कटौती ना हो। इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा भी ऐसा ही कुछ सोच रहे हैं। चूंकि नीतीश कुमार जेडीयू के साथ आए हैं इस एनडीए के छाते के नीचे, तो उनकी उम्मीद होगी कि उन्हें पहले जैसा ही ट्रीटमेंट मिले। फिलहाल जो सूत्रों के हवाले से खबर है, जो राजनीतिक विश्लेषक कह रहे हैं कि बिहार में फुल प्रूफ प्लानिंग बीजेपी ने कर ली है। अब बस ऐलान होना बाकी है कि किसे कितने सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए बीजेपी ने अपने उम्मीदवार दिए हैं, या यूं कहें कि कितनी सीटें इन पार्टियों को दी है कि वो अपने उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतार सकें।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।